ପଢ଼ଉଛି ମୁଁ ଏବେ। ମୁଁ।
Good morning all of you, welcome to Vanik. नमस्कार, मैं दिनेश गुप्ता आप सभी के साथ आज सेम वो टाइम एंड वर्क का टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूं आप लोगों के साथ। आज का टॉपिक क्या है टाइम एंड वर्क का, कि question based on remaining part, या फिर हम कह सकते हैं कि जो क्वेश्चन बेस होगा वो रेस्ट वर्क पे होगा। बहुत सारे क्वेश्चंस में आप देखे होंगे, बहुत सारे कॉन्सेप्ट टाइप के क्वेश्चंस होते हैं जिसमें कि हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग काम करने आते हैं और काम को छोड़कर चले जाते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि उस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है और क्या हमारा तरीका होगा। तो देखते हैं आज का क्वेश्चन फर्स्ट। जैसा कि हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन गिवन है, A can do a piece of work in twenty days and B can do the same work in fifteen days. A जो है वो किसी काम को 20 दिनों में कर सकता है and B can do the same work in fifteen days. कह रहा है both A and B start the work and after some days B left. अब हुआ क्या है कि दोनों ने मिलकर काम स्टार्ट किया है, लेकिन कुछ दिनों के बाद क्या करता है, बी जो है वो काम छोड़ देता है। कह रहा है A can do a piece of work in twenty days and B can do the same work in fifteen days. Both A and B start work and after some days B left. कह रहा है कुछ दिनों के बाद बी जो है वो काम छोड़ चुका है and A complete the remaining work in six days. अब कह रहा है कि जो बचा हुआ काम है वो ए क्या करता है, छह दिनों में कंप्लीट करता है। After how many days will B left work, B ने कितने दिनों के बाद काम छोड़ा था हमें ये बताना है। तो देखते हैं क्या करते हैं इस क्वेश्चन में। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि दिया हुआ है जैसे कि ए और बी दो आदमी है, ए जो है वो इसे ट्वेंटी डेज में और बी जो है वो इसे फिफ्टीन डेज में कंप्लीट कर सकता था। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले टोटल वर्क फाइंड कर लेते हैं। मैंने बताया था कि टोटल वर्क में हम वैसे नंबर्स को काउंट करेंगे जिसमें क्या होता है, वर्क कंप्लीट होता है। जैसे ए भी ट्वेंटी डेज में कंप्लीट कर रहा है, बी भी फिफ्टीन डेज में कंप्लीट कर रहा है, इसलिए दोनों नंबर्स को क्या करेंगे, टोटल वर्क के लिए एलसीएम के लिए इसे काउंट करेंगे। तो ट्वेंटी और फिफ्टीन का अगर हम एलसीएम फाइंड कर लें तो एलसीएम कितना आ जाएगा, सिक्सटी। That means हम कह सकते हैं कि हमारा टोटल वर्क जो है वो कितना है, सिक्सटी है। तो अब हम यहाँ से एफिशिएंसी फाइंड कर सकते हैं कि ए का एफिशिएंसी कितना होगा, ये ट्वेंटी डेज में सिक्सटी वर्क करेगा, that means हम कह सकते हैं ए का एफिशिएंसी थ्री है और बी का एफिशिएंसी कितना आएगा, फोर। अब यहाँ पे कह रहा है क्वेश्चन में both A and B start the work and after some days B left. कुछ दिनों के बाद बी ने काम छोड़ दिया था और छोड़ने के बाद कहता है कि ए रिमेनिंग वर्क जो है वो छह दिन में किया। इसका मतलब क्या है कि ए जो है वो लास्ट में छह दिनों तक अकेले काम करता रहा है। अगर ए लास्ट में छह दिनों तक अकेले काम किया होगा तो हम कह सकते हैं कि ए जो है वो छह दिनों में कितना काम करेगा, तो ये एक दिनों में तीन कर सकता है, तो छह दिनों में ये कितना वर्क कर लेगा, 18। तो हम ये देखते हैं कि अगर 60 में से 18 वर्क ए ने लास्ट में अकेले किया होगा तो ये जो 42 वर्क है ये तो पहले दोनों मिलके साथ में किया होगा। दोनों मिलके साथ में मतलब क्या है कि ए और बी दोनों कर रहे होंगे, तो ए और बी दोनों मिलके एक दिन में कितना कर सकते हैं, 3 और 4 7। इसका मतलब 42 वर्क करने में कितना टाइम लगाए होंगे, तो हम कह सकते हैं कि दोनों मिलके स्टार्टिंग में ये कितने दिनों तक काम किए हैं, 6 दिनों तक। तो अब हम ये कह सकते हैं ये 6 दिन क्या है, इस 6 दिनों में ए ने भी काम किया और बी ने भी काम किया, और बी जो है वो 6 दिनों के बाद काम छोड़ चुका है। इसका मतलब बी ने काम को कितने दिनों के बाद छोड़ा था, 6 दिनों के बाद, और 6 दिन ही हमारा क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। देखते हैं हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या है। आज का दूसरा क्वेश्चन कहता है A and B can do a work in 20 days and 30 days respectively, they start the work together and work for 7 days. अब कह रहा है कि यहाँ भी दोनों मिलके काम स्टार्ट करते हैं, कह रहा है क्वेश्चन में दोनों मिलकर काम स्टार्ट करते हैं और 7 दिनों के बाद work for 7 days, then both left, दोनों ने काम छोड़ दिया, and C complete the remaining work in 10 days, और जो बचा हुआ काम है उसे सी ने अकेले 10 दिनों में कंप्लीट किया। तो हमसे पूछ रहा है how much time shall be taken by C to do whole work. अगर सी अकेले पूरा काम करे तो फिर ये काम कितने दिनों में चलेगा, कितने दिनों में खत्म होगा। तो हम ऐसा करते हैं, सबसे पहले दिया हुआ है हमारे पास कि ए और बी जो है, ए जो है इस वर्क को 20 डेज में और बी जो है इसे 30 डेज में कंप्लीट कर सकता है। अब कह रहा है दोनों ने मिलकर 7 दिनों तक काम किया, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, टोटल वर्क फाइंड कर लेंगे। 20 और 30 का एलसीएम क्या आ जाएगा, 60। तो इफिशियंसी हमारा क्या होगा दोनों का, ए का इफिशियंसी क्या आ जाएगा 3 और बी का क्या आ जाएगा 2। अब कह रहा है दोनों ने मिलकर 7 दिनों तक काम किया, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि अगर 7 दिनों तक दोनों ने मिलके काम किया और दोनों मिलके एक दिन में कितना कर सकते हैं, 3 और 2 5। इसका मतलब हम ये देख सकते हैं कि 60 में से 35 वर्क जो है वो कंप्लीट हो चुका है, तो बचा कितना वर्क हमारा 25। अब ये 25 वर्क जो है किसने कंप्लीट किया, ये 25 वर्क जो है सी ने कंप्लीट किया, और इसे जो है वो सी कंप्लीट करने में कितना दिनों का समय लेते हैं, 10 दिनों का। सी जो है वो इसे 10 दिनों में कंप्लीट करता है। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि सी जो है वो एक दिन में कितना वर्क करेगा, तो 10 से अगर हम डिवाइड कर ले तो ये कितना आ जाएगा 2.5। मतलब सी जो है वो एक दिन में कितना वर्क कंप्लीट करेगा, 2.5। तो हमसे पूछ रहा है क्वेश्चन में कि अगर सी अकेले पूरा वर्क कंप्लीट करे तो कितने दिनों का समय लगेगा। तो हम कह सकते हैं कि सी अगर अकेले पूरा वर्क करेगा, अकेले पूरा वर्क कितना 60 है और ये एक दिनों में कितना कर सकता है 2.5। तो आप जब 60 डिवाइडेड बाय 2.5 करोगे तो क्या आ जाएगा इंटू 10, और इसे हम कैलकुलेट कर ले तो ये क्या होगा फाइव से ये टू टाइम में कैंसिल और ये फाइव टाइम में, और फाइव से ये ट्वेल्व टाइम में कैंसिल होगा। Twelve into two twenty four days. इसका मतलब सी इसे अकेले चौबीस दिनों में कंप्लीट कर सकता है। तो इसी तरीके से ऐसे क्वेश्चन को हमेशा सॉल्व करेंगे, ठीक है, कि अगर कोई भी इंसान काम करके चला जाए, इसका मतलब हम क्या करते हैं, उसके वर्क को पहले माइनस कर लेते हैं और जो भी हमारे पास रेस्ट वर्क बचता है उसे क्या करते हैं, जो भी लास्ट में काम करने आ रहा है उससे एफिशिएंसी कंपेयर करके टोटल नंबर ऑफ डेज निकालते हैं, जैसा कि क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो देखते हैं फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या होगा। आज का क्वेश्चन थर्ड कहता है A B and C can do a work in twenty four, thirty and forty days respectively. They started the work together but C left the work four days before its complete completion. In how many days did the work get completed? कह रहा है ए बी सी चौबीस, तीस और चालीस दिनों में तो काम कर ही सकते थे, लेकिन यहाँ कह रहा है कि सभी ने मिल के काम स्टार्ट किया, लेकिन सी जो है वो काम खत्म होने से चार दिन पहले ही काम छोड़ दिया। जितने दिनों में काम खत्म हो रहा था उससे चार दिन पहले ही सी क्या कर रहा है, काम छोड़ रहा है। ठीक है, तो अब इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए हमारा क्या तरीका होगा। जैसा कि दिया हुआ है कि ए, बी और सी जो है वो कितने दिनों में कर सकता है, twenty four, thirty and forty days में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि टोटल वर्क फाइंड कर लेंगे। तो 24, 30 और 40 अगर इन सभी का एलसीएम लिया जाए तो एलसीएम कितना आ जाएगा, 120। दैट मीन्स हम कह सकते हैं कि हमारा टोटल वर्क जो है वो कितना है, 120, 120 है। अब हम इफिशियंसी फाइंड कर लेते हैं सभी का। 24 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा 5, 30 से डिवाइड करेंगे तो 4 और 40 से करेंगे तो 3। अब क्वेश्चन में क्या कहता है, they started the work together but C left the work four days before. C ने काम खत्म होने से चार दिन पहले छोड़ दिया। इसका मतलब क्या है कि सी जो है चार दिन पहले छोड़ा होगा तो ए और बी लास्ट में अकेले चार दिन काम करता रहा होगा। ए और बी जो है वो लास्ट में अकेले चार दिन काम करता रहा होगा। तो हम ऐसा कर सकते हैं कि पहले अगर सी चार दिन लास्ट में काम नहीं कर रहा है तो हम ए और बी का भी चार दिनों का काम माइनस कर देते हैं। किसका माइनस करेंगे, ए और बी का कितने दिनों का काम, चार दिनों का। तो हम ये देखते हैं कि आखिर ये दोनों मिला के चार दिन में कितना काम करेंगे। तो ए और बी एक दिन में कितना मिला के काम कर रहे हैं, नाइन। तो चार दिनों में ये कितना काम करेंगे, छत्तीस। इसका मतलब 120 में से ए और बी लास्ट के चार दिन अकेले काम किया तो वो अगर हम 36 माइनस कर ले तो हमारे पास बचेगा कितना, 84 वर्क। अब हम ये कह सकते हैं कि ये 84 वर्क में, 84 यूनिट वर्क में ए बी सी तीनों मिलकर काम कर रहा होगा। तो हम यहाँ कह भी सकते हैं कि ए बी सी तीनों मिलकर जो है फाइव फोर नाइन और थ्री कितना ट्वेल्व यूनिट का वर्क कंप्लीट करते हैं एक दिनों में। तो 84 वर्क को करने में ये कितने दिनों का टाइम लेंगे, तो आप देख सकते हैं कि ये कितने दिनों का टाइम लिए हैं, सात दिनों का। तो हमसे क्वेश्चन में पूछ क्या रहा था, in how many days did the work get completed. तो हमें टोटल टाइम बताना है कि टोटल टाइम कितना लगा। तो अब हम ये देखते हैं कि तीनों ने मिलके सात दिनों तक तो काम किया ही था और लास्ट में ए और बी चार दिन अकेले काम किया था। इसका मतलब टोटल वर्क जो है वो ये कितने दिनों में कंप्लीट हुआ, इलेवन डेज में। और इलेवन डेज ही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। इस क्वेश्चन को और भी हम दूसरे तरीके से इतना ना करके अगर हम ऐसा कर लेते तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बन जाता। हम जैसे कि क्या कह रहे थे कि सी जो है वो चार दिन पहले काम को छोड़ दिया, इसका मतलब हम क्या कहते हैं कि लास्ट में ए और बी चार दिन अकेले काम किया। तो ऐसा करते हैं लास्ट में ए और बी चार दिन अकेले नहीं, सी को भी चार दिन और काम करवा लेते हैं। तो हम ये देख रहे थे कि टोटल वर्क जो है वो हमारे पास कितना था, 120। अगर सी चार दिन और काम करता तो हम ये कहते हैं कि सी जो है वो चार दिनों में और कितना काम करता, तो 12 और कर लेता, इसका मतलब वर्क कितना हो जाता 132। तो सी ने जो चार दिन पहले काम छोड़ा था उससे भी चार दिन एक्स्ट्रा काम करवा दिए हैं, तो वो 132 आ चुका है। अब हम ये कह रहे हैं ये 132 वर्क किसने किया होगा, तो सभी ने मिल के किया होगा। तो इसे क्या कर लेंगे, 12 से डिवाइड करेंगे और 12 से डिवाइड करेंगे तो ये 11 टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा और हमारा काम जो है वो 11 दिनों में खत्म हो गया। तो आप देखे होंगे कि इस तरीके से अगर हम क्वेश्चन को बनाते हैं तो हमें ज़्यादा कैलकुलेट नहीं करना पड़ता है। जिस बंदे ने काम छोड़ा है, जिस आदमी ने वर्क कंप्लीट होने से पहले काम को छोड़ा है, तो ऐसे केस में करते क्या है, उसके उतने दिनों का वर्क में ऐड कर देते हैं, वो वर्क बढ़ा देते हैं, उसके बाद सभी से इक्वल डेज में काम करवा लेते हैं। इस तरीके से देखो दो टाइप के क्वेश्चंस होते हैं रेस्ट ऑफ रिमेनिंग वर्क में। एक होता है क्या कि एक इंसान जो है वो काम करके छोड़ के चला जाएगा, तो उस केसेस में क्या करते हैं, काम माइन क्या करते हैं, वर्क को माइनस करते हैं। लेकिन एक क्या होता है कि काम पूरा होने से पहले, कोई भी वर्क डन होने से पहले इंसान छोड़ के चला जाएगा, तो इस केसेस में क्या करेंगे कि उसका जितना दिन पहले वो काम छोड़ के गया है उसको क्या करेंगे, टोटल वर्क में प्लस कर देंगे। जैसे सी जो है वो चार दिन पहले छोड़ के गया था, तो टोटल वर्क में इसका वर्क क्या कर दिए, प्लस कर दिए। अगर सी ने चार दिनों तक काम करके छोड़ा होता तब ये चार दिनों का काम क्या करते, माइनस करते। देखो दो चीजें समझना है, एक काम करके छोड़ के भाग रहा है स्टार्टिंग में ही, तो उस केसेस में टोटल वर्क में माइनस करेंगे, और एक दूसरा केस क्या है कि वर्क कंप्लीट होने से पहले छोड़ देता है, तो उस केसेस में क्या करेंगे, प्लस करेंगे। ठीक है, ये दो बातें अच्छे से समझना है। उसके बाद इस टाइप के क्वेश्चंस में आपको कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा, क्योंकि बस यही दो हमेशा रिमेनिंग वर्क के क्वेश्चंस में होता है। एक स्टार्टिंग में इंसान कुछ दिन काम करके चला जाएगा, और दूसरा क्या केस होगा कि वर्क कंप्लीट होने से पहले कुछ दिन चला जाएगा। तो स्टार्टिंग में अगर कुछ करके जाएगा तो क्या करेंगे, उसके वर्क को माइनस करेंगे, और कंप्लीट होने से पहले अगर छोड़ के चला जाएगा तो क्या करेंगे, उसके वर्क को टोटल वर्क में ऐड कर देंगे। इसी तरीके से हमें रिमेनिंग वर्क के सारे टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो देखते हैं हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर। जैसा कि देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर दिया हुआ है, A B and C can finish a work in 16, 32 and 48 days. They started the work together but B left the work 8 days before its completion. इसमें कह रहा है कि बी ने क्या किया है, बी जो है वो वर्क कंप्लीट होने से आठ दिन पहले छोड़ चुका है। क्या कह रहा है कि बी जो है वो काम पूरा होने से आठ दिन पहले वर्क को छोड़ चुका है। And C left the work six days before its completion, और सी जो है वो छह दिन पहले ही काम को छोड़ चुका है पूरा होने से पहले। तो हमसे पूछ रहा है in how many days did the work be get completed, काम कितने दिनों में खत्म हुआ। तो मैंने अभी जस्ट एक लॉजिक बताया है कि इस तरीके के क्वेश्चन को हम डायरेक्ट उस तरीके से बना लेंगे। तरीका क्या होगा कि दोनों कंप्लीट होने से पहले छोड़ रहा है तो दोनों के वर्क को क्या करेंगे, टोटल वर्क में ऐड कर देंगे। सबसे पहले हम करेंगे क्या कि ए बी सी तीन लोग हैं यहाँ पे, ए जो है वो सिक्सटीन, बी जो है वो थर्टी टू और सी फोर्टी एट। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे कि टोटल वर्क फाइंड कर लेंगे। टोटल वर्क हमारा क्या एलसीएम आ जाएगा सिक्सटीन, थर्टी टू और फोर्टी एट, नाइन्टी सिक्स। टोटल वर्क हमारा क्या हो गया नाइन्टी सिक्स। अगर हम एफिशिएंसी देख ले तो सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे सिक्स, थर्टी टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा थ्री, और फोर्टी एट से करेंगे तो टू। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि बी ने आठ दिन पहले काम छोड़ा था, तो इसका मतलब बी का क्या करेंगे, एट डेज का वर्क इसमें बढ़ा देते हैं। तो एक दिन में ये तीन कर रहा है तो आठ दिन में ये कितना करेगा, एट इंटू थ्री। और अगर हम सी की बात करें तो सी ने जो है वो इस वर्क को कितने दिन पहले छोड़ा है, छह दिनों पहले, तो इससे भी छह दिन का काम इसमें ऐड कर लेते हैं। ये एक दिन में कितना कर रहा है टू, तो सिक्स डेज में कितना करेगा ट्वेल्व। इसका मतलब अब हमारे पास टोटल वर्क कितना आ जाएगा, ये ट्वेंटी फोर और ये ट्वेल्व कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और नाइन्टी सिक्स कितना आ जाएगा नाइन्टी, थर्टी, वन ट्वेंटी और सिक्स सिक्स ट्वेल्व, वन थर्टी टू। हमारे पास टोटल वर्क जो है अब कितना हो गया वन थर्टी टू। और हम बताए हैं अभी जस्ट बता रहे थे कि कोई भी इंसान वर्क कंप्लीट होने से पहले छोड़ता है तो उसको ऐड करने के बाद इस ये जो हमारे पास टोटल वर्क आया है इसमें अब सभी मिलकर काम करेंगे। तो सभी मिल के एक दिनों में कितना काम करेंगे, तो आप देख रहे हैं कि सभी मिल के एक दिनों में कितना इलेवन वर्क करेंगे, तो वन थर्टी टू वर्क कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा, तो इलेवन से इसे डिवाइड कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा वन और टू पर टू टू ट्वेल्व। तो हमारा ट्वेल्व डेज ही क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। मतलब ये वर्क जो है वो ट्वेल्व डेज में क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। तो इसी तरीके से क्वेश्चन को बनाना है। और भी अगर इसमें कोई लोग होता तो हम क्या करते कि उसका भी ऐड कर लेते। ठीक है, जैसा कि हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन में कि नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा क्या होता है।
क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है, question number five, A, B and C can finish a piece of work in 12, 15 and 20 days respectively. They started working together but B left the work after working 3 days and C left the work 3 days before completion of the work. अब देखो ये कैसा क्वेश्चन है कि इसमें दो टाइप के लोग काम छोड़ रहे हैं। मैंने बताया था, कह रहा है कि तीनों का स्टार्टिंग में दिया हुआ, उसके बाद कह रहा है कि सभी ने मिल के काम स्टार्ट किया but B left the work after working 3 days. मतलब बी जो है वो तीन दिनों के बाद काम को छोड़ देता है। स्टार्टिंग में काम शुरू किया लेकिन बी ने तीन दिनों के बाद काम छोड़ दिया। और कह रहा है सी जो है, C left the work three days before completion of the work. C जो है वो तीन दिन पहले छोड़ता है। तो देखो इसको बनाने का तरीका क्या होगा, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ए बी सी दिया हुआ है कि ए जो है वो ट्वेल्व डेज में कंप्लीट कर सकता है, बी जो है वो फिफ्टीन और सी जो है वो ट्वेंटी। तो हम ऐसा करते हैं कि पहले टोटल वर्क फाइंड कर लेते हैं। टोटल वर्क क्या होगा, एलसीएम तीनों का सिक्सटी आ जाएगा। तो अब यहाँ से तीनों का एफिशिएंसी देख लेते हैं कि एफिशिएंसी क्या आएगा, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, फिफ्टीन फोर जा और ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी। ये हमारे पास तीनों का एफिशिएंसी आ गया। बट बोल रहा है क्वेश्चन में बी ने तीन दिनों के बाद काम छोड़ दिया। तो मैंने अभी तुरंत बोला कि कोई इंसान अगर आए और काम करके चला जाए, इसका मतलब उसके वर्क को हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो बी क्या कर रहा है, बी जो है वो तीन दिनों का वर्क करके चला जा रहा है। इसका मतलब ये तीन दिन काम किया तो तीन दिन में कितना काम किया होगा, फोर इंटू थ्री। लेकिन सी जो है वो क्या हो रहा है, वर्क कंप्लीट होने से पहले छोड़ रहा है। इसका मतलब सी के वर्क को क्या करेंगे हम, ऐड करेंगे। और सी कितने दिन पहले छोड़ रहा है, ये भी तीन दिन पहले छोड़ रहा है। तो ये तीन दिनों में कितना काम करेगा, थ्री डेज में थ्री इंटू थ्री। तो हम ये देख रहे हैं कि बारह माइनस होना था और नाइन प्लस हो गया, तो हम कह सकते हैं कि थ्री ही माइनस होगा। तो हमारे पास वर्क जो है वो बचेगा कितना, फिफ्टी सेवन बचेगा। अब आप ये बता सकते हैं कि ये फिफ्टी सेवन वर्क कौन कंप्लीट करेगा, तो फिफ्टी सेवन वर्क कंप्लीट कौन करेगा ये समझना बहुत जरूरी है। बी ने तीन दिनों के बाद काम छोड़ दिया, इसका मतलब बी काम पे आया ही नहीं, बी को मैंने काम पे रखा ही नहीं। तो सिर्फ इस वर्क को जो है वो सी कर रहा है और कौन कर रहा है, ए कर रहा है। तो आप कह सकते हैं कि ए और सी मिला के कितना वर्क करेगा एक दिनों में, एट। तो 57 वर्क कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा, तो एट से डिवाइड कर लेंगे, एट सेवन जा कितना आएगा 56, और बचेगा कितना, वन। तो हम कह सकते हैं सेवन वन बाय एट डेज में ये वर्क क्या हो गया होगा, कंप्लीट हो गया होगा। और यही हमारा क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर है। तो इस तरीके से रिमेनिंग वर्क के क्वेश्चंस को बनाएंगे। दो टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे हमेशा आपको, एक के स्टार्टिंग में इंसान काम करके चला जाएगा और दूसरा के कंप्लीट होने से पहले छोड़ेगा। तो आपको दोनों चीज़ें समझ में आज आ गई होंगी कि आखिर किस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे बनाना है और किसे माइनस करना है और किसे प्लस करना है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही गाइस, सो थैंक यू। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। और प्लीज़ इस वीडियो को सभी लोग लाइक करें, चैनल को और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.